क्या Stock Market में Full-Time Career बनाया जा सकता है? क्या क्या career है जो Stock Market में पॉसिबल है? इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताने वाला हूं, तो इसको लास्ट तक देखिएगा और सारे career के बारे में मैं आपको समझाने वाला हूं कि वो career क्या है, क्या स्कोप है और आपको क्या करना पड़ेगा अगर उस career में आप घुसना चाहते हैं तो। दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bajaj और मैं हूं मार्केट में काफ़ी समय से और मुझे समझ में आता है इस मार्केट में चलता क्या है। Stock market एक career जो कि हम सब इमेजिन करते हैं कि हम करें। Stock market लगता है कि कितना पैसा कमाया जा सकता है और कितना अच्छा career बन सकता है। गलत नहीं है। career अगर शेयर बाजार में सेट हो जाए ना तो बहुत पैसे बन सकते हैं। चाहे आप खुद के पैसे से पैसा बनाएं, चाहे दूसरे के पैसे से पैसा बनाएं, पैसा आपके घर में बहुत आ सकता है अगर आप राइट career पाथ में जाएंगे तो। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा क्या सही पाथ है आपके लिए और क्या-क्या ऑप्शंस हैं जिनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। ये डिस्कशन दो भाग में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं दोस्तों। पहला, आपके पास पैसे हैं और आप उन पैसों से career बनाना चाहते हैं। दूसरा, आपके पास पैसा नहीं है, शायद आप जॉब करना चाहते हैं या दूसरों से पैसे लेके मार्केट में career बनाना चाहते हैं। पहला, अगर आपके पास में पैसा है और उस पैसे से आप और पैसा कमाना चाहते हैं और Full-Time Market में इस काम में इन्वॉल्व होना चाहते हैं, इसका मतलब या तो आप Full-Time ट्रेडर हैं या Full-Time इन्वेस्टर हैं। अगर आप Full-Time ट्रेडर हैं या Full-Time इन्वेस्टर हैं तो आपको अकाउंट खोलना है किसी ब्रोकर के यहाँ पे, चाहे वो डिस्काउंट ब्रोकर हो सकता है या टेक्नोलॉजी ब्रोकर हो सकता है या ट्रेडिशनल ब्रोकर हो सकता है। बस आपको क्लाइंट बन के उनके यहाँ अकाउंट खोलना है, पैसा उनके यहाँ जमा देना है और trading करना है या इन्वेस्टिंग करना है। इसमें किसी भी तरह का कोई क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आपको किसी भी एग्जाम को पास करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। हाँ, अगर आप नॉलेज गेन करना चाहते हैं और अपने आप को उसमें बेटर करना चाहते हैं तो डेफिनेटली बहुत सारे कोर्सेज हैं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं जो आपको सिखा रहे हैं, आप उनसे सीखिए, आत्मनिर्भर बनिए और मार्केट में पार्टिसिपेट करिए। लेकिन ये वीडियो में मेरे लिए एक्चुअली दूसरा जो ऑप्शन है उस पर ज़्यादा चर्चा करना इंपॉर्टेंट है, वो है कि अगर आपके पास पैसे नहीं है और आप शेयर बाजार में फिर भी career बनाना चाहते हैं तो आप कैसे बना सकते हैं। चलिए उस पर चर्चा करते हैं। उसका एक तरीका क्या है कि अगर आप मार्केट में उतरना चाहते हैं और दूसरों का पैसा मैनेज करना चाहते हैं, या अगर आप मार्केट में उतरना चाहते हैं और जॉब लेना चाहते हैं, तो कुछ क्वालिफिकेशंस की रिक्वायरमेंट है जो आपको पूरी करनी पड़ेगी। दोस्तों, ये क्वालिफिकेशन आपके जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसके अलावा की क्वालिफिकेशन है। जैसे अगर आप बीकॉम कर रहे हैं या आर्ट्स कर रहे हैं या हिस्ट्री कर रहे हैं, कोई भी ग्रेजुएशन अगर आप कर रहे हैं, मतलब ज़रूरी नहीं है कि आपको कॉमर्स ग्रेजुएशन ही करना है, आप किसी भी स्ट्रीम का ग्रेजुएशन कर सकते हैं, चाहे आप साइंस स्टूडेंट हो सकते हैं, आपको Stock market में वेलकम है। आपके जॉब मिलने की पॉसिबिलिटीज में कहीं बढ़ोतरी नहीं होती है अगर आप सिर्फ कॉमर्स ग्रेजुएट हैं तो। तो ग्रेजुएशन होना प्रेफरेबल है और उस ग्रेजुएशन के साथ-साथ आपको मार्केट रेगुलेटर के जो क्वालिफिकेशन है, जो सर्टिफिकेशन है, उसको पास करना ज़रूरी है। अब मैं इस चर्चा को और थोड़ा आगे बढ़ाता हूं और आपको मार्केट रेगुलेटर के क्वालिफिकेशन के बारे में बताता हूं। एक ऑर्गेनाइजेशन है NISM, National Institute of Securities Market, जो कि सेबी द्वारा स्थापित की हुई है। और अगर आप मार्केट में किसी भी तरह का फुल टाइम काम करना चाहते हैं, अपने पैसों से नहीं, लेकिन अगर आप मार्केट में या तो जॉब करना चाहते हैं या दूसरों का पैसा मैनेज करना चाहते हैं या दूसरों को एडवाइस देना चाहते हैं, तो आपको NISM का कोई ना कोई सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। अब क्या-क्या सर्टिफिकेट है जो आप ले सकते हैं? अगर आप NISM की वेबसाइट पे जाएंगे और सर्टिफिकेशन में क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको पता लग जाएगा कि कौन-कौन से एग्जाम हैं जो आपको देना पड़ेगा। तो चलिए अपने अंदर चलते हैं सर्टिफिकेशन एग्जाम में। तो देखिए NISM की लिस्ट यहाँ पर है कि कौन-कौन सी एग्जाम आपको किस पर्पस के लिए देना है। कुछ एग्जाम इसके अंदर में मैंडेटरी है, कुछ एग्जाम इसके अंदर में वॉलंटरी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप डेरिवेटिव्स में डीलर बनना चाहते हैं, डीलर मतलब आप क्लाइंट के बिहाफ में काम कर रहे हैं। क्लाइंट के बिहाफ में इसका मतलब ये नहीं कि आप क्लाइंट ने आपको नहीं बोला और आप कर दिए, नहीं, क्लाइंट के बिहाफ मतलब क्लाइंट ने बोला ये ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए और आपने वो ट्रेड को एग्जीक्यूट किया है, इसका मतलब आप डीलर हैं। अगर आप डेरिवेटिव्स में डीलर बनना चाहते हैं तो एक डेरिवेटिव का एग्जाम है। अगर आप डेरिवेटिव का एग्जाम पास करेंगे तो वो है NISM सीरीज 8। इसका मतलब सीरीज 8 जो कि इक्विटी डेरिवेटिव का एग्जाम है वो आपको पास करना पड़ेगा। जैसे ही आप एग्जाम पास कर लेते हैं वो सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा और आप किसी भी ब्रोकर को अप्रोच कर सकते हैं, वो आपको एम्प्लॉय बना सकता है एज अ डीलर। अगर आप कमोडिटी में करना चाहते हैं, अगर आप करेंसी में भी करना चाहते हैं, अगर आप इंटरेस्ट रेट में भी करना चाहते हैं, तो NISM ने एक बहुत ही ज़बरदस्त एग्जाम बना रखा है, कॉमन डेरिवेटिव एग्जाम, जिसको ये कहते हैं NISM सीरीज 13। ये आप देखिए 13, ये 13 अगर आप पास कर लेते हैं तो आप सारे एसेट्स के अंदर में किसी भी ब्रोकर के यहाँ पर एम्प्लॉयड हो सकते हैं। तो पहला कदम, अगर आप मार्केट में एम्प्लॉय बनना चाहते हैं और किसी भी ब्रोकर के यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं एज एन एम्प्लॉय, तो फिर NISM 13 एग्जाम है जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप दें, आप पास करें और फिर किसी भी ब्रोकर को जॉब के लिए अप्लाई करें।
दूसरा, अगर आप डीलर नहीं बनना चाहते और आप बोलते हैं कि मैं एडवाइस करना चाहता हूं क्लाइंट को, मैं उनको रिकमेंडेशन देना चाहता हूं कि ये stock आप लीजिए, ये स्टॉप लॉस में लीजिए, ये टेक प्रॉफिट में लीजिए, या आप ये बताना चाहते हैं कि ये सेक्टर अच्छा है, इस सेक्टर पे आपको बाइंग करनी चाहिए। अगर किसी भी तरह का रिसर्च ओरिएंटेड आप इनपुट देना चाहते हैं और आप एम्प्लॉय बनना चाहते हैं, तब आपको NISM का रिसर्च का एग्जाम पास करना पड़ेगा, जो कि है NISM series 15। रिसर्च एनालिस्ट दो तरीके का ऑक्यूपेशन होता है। एक, या तो आप एम्प्लॉय बन सकते हैं किसी ब्रोकिंग फर्म का या कोई रिसर्च फर्म का, या आप खुद का रिसर्च भी चालू कर सकते हैं as an independent research provider. दोस्तों ये भी बहुत अच्छा ऑक्यूपेशन है और धीरे-धीरे काफ़ी लोग हैं जो इस ऑक्यूपेशन को अडॉप्ट कर रहे हैं कि मैं इंडिपेंडेंट हूँ, मैं किसी भी ब्रोकिंग फर्म के साथ एसोसिएटेड नहीं हूँ, मेरे नाम का रिसर्च फर्म है और मैं उस फर्म के अंदर में रिसर्च सर्विस प्रोवाइड कर रही हूँ अगेंस्ट अ मंथली कंपनसेशन और quarterly compensation from the client. Research analyst का जो सर्टिफिकेशन है वो लेने के बाद में आपको सेबी के अंदर में जाके as a research analyst licence लेना पड़ेगा ताकि आप इंडिपेंडेंट रिसर्च एनालिस्ट का काम कर पाएं। तो अगर आप किसी कंपनी में एम्प्लॉय के रूप में जाएंगे तो वो वो कंपनी रिसर्च एनालिस्ट का रेगुलेशन में लाइसेंस ले चुकी होगी, आप बस वहां पर जाके अपने आप को ऐड कर सकते हैं। और अगर आप खुद का चालू करना चाहते हैं तो एज एन इंडिविजुअल भी आप चालू कर सकते हैं या खुद का फर्म बना के भी चालू कर सकते हैं। तो रिसर्च एडवाइजर का आपको लाइसेंस चाहिए तो पहले आपको ये एग्जाम पास करना पड़ेगा, उसके बाद सेबी की वेबसाइट पे जाके उनको अप्लाई करना पड़ेगा। उनके कई क्राइटेरिया है कि आपका ये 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 बैकग्राउंड हुआ तब हम, हम आपको लाइसेंस देंगे, और ये एग्जाम पास करना और कंटिन्यूसली ये एग्जाम पास रहना चाहिए, बिकॉज हर एग्जाम का एक एक्सपायरी पीरियड है। कंटिन्यूसली इस एग्जाम को पास करते रहना पड़ेगा ताकि आप उस लाइसेंस को कंटिन्यू कर पाएं। उसके बारे में डिटेल देखिए, आपको सेबी के वेबसाइट पे जाके आपको पता लग जाएगा कि रिसर्च एनालिस्ट बनने के लिए मेरे क्या-क्या क्राइटेरिया, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। वो मैं अभी कवर नहीं कर रहा हूं, बट कभी मौका मिलेगा तो उसके बारे में भी अपने एक वीडियो बनाएंगे। दूसरा, अगर आप इन्वेस्टमेंट एडवाइजर बनना चाहते हैं, देखिए दो अलग-अलग बातें हैं। रिसर्च एनालिस्ट का काम है रिसर्च देना, उसको मतलब नहीं है कि क्लाइंट उस रिसर्च को यूज कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर आप इन्वेस्टमेंट एडवाइजर बनना चाहते हैं, इसका मतलब आप क्लाइंट को एडवाइस देना चाह रहे हैं कि सर आपको ये पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करना चाहिए, आपको इस stock में इन्वेस्ट करना चाहिए। इसका मतलब ये बहुत पर्सनलाइज्ड हो गया, क्लाइंट स्पेसिफिक काम हो गया तो आपको इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी का लाइसेंस लेना होगा। इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी का लाइसेंस लेने के लिए भी आपको एग्जाम पास करना पड़ेगा। तो एक एग्जाम है NISM का 10A, वैसे 10A और 10B दोनों इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी से रिलेटेड है, बट आपको 10A पास करना पड़ेगा विच इज मैंडेटरी, और सेबी के पास जाके as an investment adviser licence apply करना पड़ेगा, जिसके अपने क्राइटेरिया है, और ये एग्जाम भी आपको पास करना पड़ेगा। डिफरेंस क्या है? रिसर्च एनालिस्ट सिर्फ रिसर्च देता है, वो एडवाइस नहीं करता है। इन्वेस्टमेंट एडवाइजर एडवाइस करता है और क्लाइंट स्पेसिफिक एडवाइस करता है, जेनरिक एडवाइस नहीं करता है। तो आप अगर मेरे क्लाइंट बने तो मुझे आपके बारे में पता होना चाहिए, इसका मतलब आपका मुझे KYC, नो योर क्लाइंट करना पड़ेगा, आपका इंफॉर्मेशन आपसे मांगना पड़ेगा, उसी के आधार पे मैं आपको एडवाइस दूंगा। फिर रिसर्च एनालिस्ट को केवाईसी की रिक्वायरमेंट नहीं है, उसको पता नहीं करना है कि कौन क्लाइंट आपका रिसर्च को कंज्यूम कर रहा है। बात समझ में आ गई? तो अगर आप as a full time occupation share बाजार में आना चाहते हैं और किसी as a as an as a professional share बाजार में घुसना चाहते हैं, not as a client. As a client तो मैंने आपको कह दिया कि आप किसी भी ब्रोकर के अकाउंट खोल के काम कर सकते हैं, आपको कोई एग्जाम पास करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन as a full time professional आप मार्केट में आना चाहते हैं तो आप या तो डीलर बन सकते हैं, या रिसर्च एनालिस्ट बन सकते हैं, या आप इन्वेस्टमेंट एडवाइजर बन सकते हैं। ये तीन ब्रॉडर ऑक्यूपेशन ऑप्शन अवेलेबल है। अब ये बात आती है कि सर क्या ये एग्जाम पास करके मैं एम्प्लॉयबल बन पाऊंगा? उसका आंसर है, देखिए जितना ज़्यादा आपके पास में क्वालिफिकेशंस होगा, जितना आप पढ़े लिखे अपने आप को प्रोजेक्ट करेंगे, उतना आपके अंदर में बिजनेस क्रिएट करने की अपॉर्चुनिटीज होगी। तो अगर आप एम्प्लॉयबिलिटी की बात करें तो ऑब्वियसली अगर कोई CFA है, CA है या MBA finance है और उसके साथ NISM का सर्टिफिकेट जुड़ा हुआ है तो उसको नौकरी मिलने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। और अगर आप बिजनेस की बात करें तो आप जब क्लाइंट के पास जाएंगे और सिर्फ NISM का सर्टिफिकेट लेके जाएंगे तो ऑब्वियसली वो सफिशिएंट नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं आपको एड ऑन क्वालिफिकेशन की शायद रिक्वायरमेंट हो जाए। तो इसलिए कहते हैं कि अगर आपके पास CFA है या CFP है या कोई भी एड ऑन क्वालिफिकेशन है जो कि ग्लोबली रिकॉग्नाइज क्वालिफिकेशन है, उससे आपको डेफिनेटली फायदा होगा। एक और बात, अगर सपोज आप CFA, CFP या CA ये सब पास नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी आपको मार्केट के अंदर में अपना एक प्रोफेशन बनाना है, तो NSE Academy जो NSE का पार्ट है, ये काफ़ी कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं।
उसमें से एक कोर्स है जिसके हम पार्टनर हैं, वो कोर्स का नाम है CRTA। अगर आप NSE की साइट पे जाएंगे तो यहाँ आपको प्रोग्राम नजर आएगा CRTA। अगर आप इसमें क्लिक करें तो CRTA प्रोग्राम एक ऐसा प्रोग्राम है जो कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज देता है, जिसमें आपको रिसर्च एनालिस्ट भी बनने का पोटेंशियल मिलता है और trading करने का भी पोटेंशियल मिलता है और एडवाइजर बनने का भी पोटेंशियल मिलता है। तो जो लोग CFA वगैरह नहीं कर पा रहे या उनको एक्सपेंसिव लग रहा है या काफ़ी टाइम लगता है, वो C A, CRTA qualification भी करते हैं, साथ में NISM का क्वालिफिकेशन ले लेते हैं। CRTA के साथ में NISM का क्वालिफिकेशन एनीवेज ही करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो आपको फाइनल CRTA का सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो इस तरह का स्पेशलाइज सर्टिफिकेट भी आप कर सकते हैं और मार्केट के अंदर में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनफैक्ट मेरा जो एक्सपीरियंस है CRTA रन करने का, ऑलमोस्ट साढ़े छह सौ लोगों ने CRTA प्रोग्राम किया। ये कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम है। ये करने के बाद में टिपिकली लोग अपना बिजनेस चालू कर लेते हैं, या तो वो सब ब्रोकर बन जाते हैं। सब ब्रोकर मतलब किसी भी ब्रोकर के साथ एसोसिएट हो जाते हैं और अपने क्लाइंट के साथ में काम करने लग जाते हैं, या वो रिसर्च एनालिस्ट बन जाते हैं, मतलब खुद ही का रिसर्च लोगों को सेल करने लग जाते हैं, या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर बन जाते हैं और इक्विटी, म्यूचुअल फंड, इंश्योरेंस, ये सबको मिला के क्लाइंट का फाइनेंशियल प्लानिंग नीड को पूरा करते हैं। तो दोस्तों आपके ऊपर है कि आप क्या करना चाहते हैं। या तो आप वो क्वालिफिकेशंस कर लीजिए और NISM के जो क्वालिफिकेशंस है, सर्टिफिकेट्स है, उनको ले लीजिए और सेबी को अप्लाई करिए एक इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल के रूप में, या आप किसी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोनों सिचुएशन में अगर आपके पास एड ऑन क्वालिफिकेशन है तो वो आपके सक्सेसफुल होने की पॉसिबिलिटीज को काफी बढ़ाता है। सो दोस्तों ये हुआ एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मार्केट में फुल टाइम आने का एक तरीके को बताने के लिए। आशा कर रहा हूं कि आपको पसंद आएगा। CRTA क्वालिफिकेशन का लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, तो अगर आपको वो कोर्स के बारे में एक्सप्लोर करना है तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। बाकी NISM, अ, का जो सर्टिफिकेशन है ये बहुत स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है, आप अप्लाई यहीं से कर सकते हैं। स्टडी मटेरियल भी कैसे पता लगेगा वो सब इसके अंदर में डिटेल दिया हुआ है। कुछ NISM सर्टिफिकेशन जो है वो एड ऑन है, अगर आपको करना है तो आप कर सकते हैं, but from a job oriented या फ्रॉम अ एम्प्लॉयबिलिटी ओरिएंटेड या प्रोफेशन ओरिएंटेड जो मैंने बताया वो सफिशिएंट है। अगर आपको एड ऑन करना है तो आप कर सकते हैं, उससे आपको ऑब्वियसली और बेनिफिट मिलती है, आपका रेज्यूमे और बेटर होता है, आपकी एम्प्लॉयबिलिटी होने के चांसेस और बेटर होते हैं। तो ये था मेरा एक छोटा सा प्रयास आपको बताने का कि किस तरह के ऑक्यूपेशन आप शेयर बाजार में देख सकते हैं। तो आशा कर रहा हूं कि आपको पसंद आया होगा और आप मेरे इस प्रयास को शेयर करेंगे लोगों के साथ में और जागरूकता बढ़ाएंगे ताकि और लोग जो मार्केट में Full-Time Career बनाना चाहते हैं वो आगे बढ़ के बना पाए। धन्यवाद दोस्तों।